इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Dot Com Bubble क्या था और ये क्यों Burst हुआ। 1991 में वर्ल्ड वाइड वेब पब्लिक हुआ और 1993 में काफ़ी सारे वेब ब्राउजर्स आ गए। तो 1993 के बाद काफ़ी लोगों ने इंटरनेट का यूज़ करना शुरू कर दिया। तो जैसे जैसे इंटरनेट यूजर्स बढ़ रहे थे, लोगों ने प्रेडिक्ट किया कि आगे जाके इंटरनेट यूजर्स बहुत ज़्यादा बढ़ने वाले हैं, इसलिए लोगों ने internet companies को फाउंड करना शुरू कर दिया। इन्वेस्टर्स कंपनी में इन्वेस्ट ये देख के नहीं करते थे कि कंपनी के फंडामेंटल्स कैसे है या कंपनी का प्रोडक्ट कैसा है, बट ये देख के करते थे कि कंपनी एक इंटरनेट कंपनी है और कंपनी के आगे डॉट कॉम लगा हुआ है। 1996 में भी यूएस फेड ने अपनी interest rates को कम कर दिया, जिसकी वजह से internet companies में और ज़्यादा इन्वेस्टमेंट बढ़ने लग गई। अब क्योंकि internet companies फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग नहीं थी, लेकिन उसके बावजूद उनको इन्वेस्टमेंट्स मिलते रहे, तो एक बबल क्रिएट होते गया। 1999 में inflation बहुत ज़्यादा बढ़ गया था, तो यूएस फेड ने अपनी interest rates को वापस हाइक कर दिया। इस वजह से internet companies को फंडिंग मिलना बंद हो गई और बहुत सारी internet companies बैंकरप्ट हो गई और इसी तरीके से ये Dot Com Bubble भी Burst हो गया।